फ्रेंज एक ऐसी खबर आ रही है जो कि दुनिया भर में कोहराम मचा चुका है आप लोग देख रहे हैं कि किस तरह से कोरोणा ने पूरे देज भर में, इंपक्ट पूरे वोर्ड में कोहराम मचाया हुआ है, कहर मचा रखी है इस बीच एक खबर आ रही है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ हाला कि चाइना इस पर कोई भी ओफिशल कन्फरमेशन नहीं देता ओव्यस है देगा भी नहीं लेकिन एक बड़ी खबर आ रही है related to the coronavirus जो की उतपात किया गया है चाइना से ये खबर है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ खबर ये आ रही है कि चाइना के वुहान से एक अंगबेजी खबर ने खुलासा किया कि जिससे हर कोई हैरान है दावा किया जा रहा है कि चीनी सेना ने कई कोफिय प्रोजेक्ट में वुहान लैब ने मदद की है साथ ही उनके लिए कई जानवरों के खतरनाक वाइरस भी खोजे हैं बताया जा रहा है कि पिछले 9 साल से लैब विग्यानिक नए वाइरस की खोज और बिमारी फैलाने में शामिल जी विग्यान के डार्क मैटर पर रिसर्च कर रहे थे इसमें चीनी सेन या दिकारी भी शामिल है गौर तलब है कि पिछले साल जनवरी में एक चीनी विग्यानिक ने जनरल प्रकाशित की थी जिसमें बताया गया था कि तीन साल में यहां पर 143 नई बिमारियों की खोज की गई है चीन के वहान लैब में विग्यानिकों ने जनवरों के वाइरस कोजने के लिए चीनी सेना की मदद ली थी की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इसमें पांच टीम लीडरों में श्रीज जंगली और बैट वुमन और एक वरिष्ट सेन यदिकारी का और यूचुन भी सैंपल खोजने के लिए गुफाओं में गए थे अमेरिका के वेंड़न इंस्टूट ऑफ वाइरोलजी का आरोप है कि इस तरह के वाइरस फैलाने में चीन के नागरिक और सेना दोनों शामिल हैं इस चीन पर हमले से ही आरोप है कि वहां लैप से करोन वाइरस फैला है लेकिन चीन इसको मानने को तैयार नहीं है। लेकिन जो एक बड़ी खबर आ रही है वो और मैं आपनों के साथ शेर करूंगा जो कि कहा जा रहा है कि Chinese military scientist allegedly investigated weaponizing coronavirus five years before the covid-19 pandemic and may have predicted the world war three fought with biological weapons to ye ek biological weapon ho sakta hai according to media reports referring to documents obtained by the US state department according to sun newspaper in the UK quoting reports first released by the Australian the bombshell documents obtained by the US state department reportedly show the Chinese people liberation army commanders making the sinister prediction US officially allegedly obtained the papers which were written by military scientists and senior Chinese public health official in 2015 as part of their investigation into the origins of covid-19 तो ये एक बड़ा मामला सामने आया है इसमें कई तथे हैं अब ये देखना और समझना होगा कि इन तथेों में कितने सचा ही है लेकिन जिस तरह से आपने देखा कि वुहान से इस वायरस की उत्पत्ती हुई है ये कई बार खबर आई है लेकिन आला की चाइना ने इस पर हमेशा कोई भी ओफिशल कंफरमेशन नहीं दिया और ना ही देंगे लेकिन ये एक बायोजिकल वारफेर के स्थर पर जा चुका है दिख रहा है क्योंकि जिस तरह से ये लोगों पर आक्रमंट कर रहा है इसको हम बायोजिकल वारफेर के तरह ही ले सकते हैं तो आने वाले दिलों में देखना होगा कि दुनिःया की सारी कंट्रेस मिलकर चाइना पर कोई action कर पाती है या नहीं कर झाल झाल